मैं दिखा रही हूँ आपको पलंग पे बैठ के, क्योंकि मैं पलंग पे इसलिए दिखा रही हूँ कि मैं मुझसे नीचे नहीं बैठा जाता। देखिए दोस्तों, गर्मियों में हमने बनाना पी, बनाना पील तो डाला ही है अपने पौधों में। तो दोस्तों ये मैंने इसमें गर्मियों में बहुत जल्दी सूख रहे थे केले, ये हैं केले, और इसमें मैंने केले और सुखाए और सुखा करके देखिए पीस लिया मैंने इसको मिक्सर में। हमारी मिक्सर में इतना ही बारीक पिसा, कोई बात नहीं, पिस गया लेकिन। तो मैंने ये, और ये है मेरी सरसों की खली, जो हमारे यहाँ जहाँ चक्की से सरसों का तेल आता है वहीं से मैं ये मंगाती हूँ, बहुत आसानी से मिल जाती है। बीस रुपए किलो पहले मिलती थी, अब सरसों का तेल महँगा हो गया तो ये तीस रुपये पैंतीस रुपये ऐसी मिल रही है। और देखिए ये है गर्मियों में मैंने बहुत ज़्यादा सी ये, अब जो विंटर के मेरे पौधे आएँगे, फूल पौधों वाले ज़्यादा आएँगे और इसमें गुलाब में भी बहुत ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने इस पत्ती को दो पानी से धोया, इसका मिल्क और शुगर दोनों निकाल दी और इसको देखिए मैंने इस पत्ती को धोया, धो के और इसको मैंने पीस लिया मिक्सर में। और देखिए ये नीम, कहीं आपके आसपास नीम होए तो मैंने उसके पत्ते मंगा लिए थे, बड़ी बड़ी सी डाली हैं चार पांच, और उसको मैंने धूप में दो दिन, सिर्फ दो दिन डाल दिया था। और देखिए इसका रिज़ल्ट, मैंने ये सारी डंडी हैं इसकी और पतली पतली वाली और पत्ते तोड़ के ये मैंने घर की बना ली है नीम खली। मेरे पास बाज़ार की भी है और मैंने घर की भी बना ली है। तो देखिए ये हो गए दो चार फर्टिलाइज़र। और देखिए ये है वर्मी कंपोज, यानी कि गोबर की खाद। तो ये गोबर की खाद मैंने आपको घड़े में एक बार दिखाई थी, मैंने ये छान लिया है। इसमें मेहनत करना पड़ती है, बहुत बहुत चूरा करना पड़ता है, फिर बहुत मेहनत होती है, फिर बहुत छानो तो ऐसा निकलता है। लेकिन मैं नहीं छानती हूँ, मैं बेकार आपसे झूठ बोलूँ, मैं थोड़ा मोटा ही रहने देती हूँ, लेकिन मैंने आपको दिखाने के लिए ये मैंने छान लिया। तो मैं इसका <clears throat> घड़े में देखिए मैंने इसमें डाला था, पुराने मेरे पास थे गंडे गोबर, और उसमें मैंने डाला गुड़ और दही और उसका ये एलोवेरा का छोटे छोटे पीस करके मैंने एक, अब एक बार आपको दिखाया भी था, वो बहुत दिन डाइल्यूट हुआ, उसको मैंने हाथ से मल के रगड़ के उसके छिकल फेंक दिए वो। और मैंने एक एक लीटर के करीब, हाँ, गायों का यहाँ हमारे यहाँ बहुत होती हैं, ले लो पेशाब, वो घड़े में करके मैंने डाल के रख दिया। अब वो मेरा तीन महीने कम से कम घड़े घड़े में पड़ा रहेगा, उसको मैं तीन महीने बाद निकालूंगी। और एक बार मैंने निकाल लिया है, दूसरा मैंने डाल दिया है, मैंने एक बार आपको दिखाया भी था, मेरी इस पर वीडियोज़ भी पड़ी हुई। तो अब वो मेरा <clears throat> बन रहा है घड़े में वर, वो वर्मी कंपोज, ये गाय के गोबर का खाद। और अगर आपके ये हम मिला के सारे चीज़ें इसमें डालते हैं, देखिए ये जो है तो मैं इसे डालूँगी अपने हिबिस्कस में। देखिए देखिए दोस्तों, मैं डालूँगी इसको अपने हिबिस्कस में, और ये कम से कम दो तीन पौधों में चल जाएगा। ये ये तीन, ये कम से कम तीन पौधों में, बड़ा गमला है तो दो में होगा। और मैं केले के छिलके का वो और ले लेती हूँ। देखिए ये फूल भी आ गए इसमें, देखिए ये सारे सूखे हुए फूल भी आ गए। तो देखिए ये मैंने ले लिया और ये मैंने ले ली है नीम की खली, जो इसमें मेरे पास बाज़ार की ही वो भी डाल लूँगी और थोड़ी। अगर मैं ये सब मिला करके इसमें अपने पौधों में देती हूँ, गुड़हल में दूँगी और अगर बेगनगुला में नहीं आते फूल तो उसमें देती हूँ, फूलों में देती हूँ अपने। और गुलाब में ये ये चीज़ें गुलाब के लिए बहुत मुफीद हैं। गुलाब अब जो विंटर आ रहा है, बरसात जाने के बाद, मानसून जाने के बाद जो विंटर आएगा तो उसमें ये सब मैं डालूँगी। अगर इससे भी बात नहीं बनती है तो फिर मैं ये डालती हूँ थोड़े से दाने डीएपी के। डीएपी दोस्तों ये होती है, किसी को शायद माल सब सबको मालूम नहीं होती है जो नए बिगिनर होते हैं। देखिए डीएपी के दाने ये होते हैं, ये है डीएपी और ये है मेरे पास, मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ क्योंकि ये महंगा आता है, ये एनपीके। देखिए तो ये मेरे पास है एनपीके, मैं एनपीके इतना ही डालूँगी क्योंकि मेरे पेड़ों की ग्रोथ अच्छी है। तो ये जड़ों को मजबूत बनाते हैं, नी, नीम की खली जड़ों को मजबूत बनाती है और तनों को मजबूत बनाती है। और ये जो है सरसों की खली, ये ग्रोथ में काम आती है, ग्रोथ अच्छी करती है। चाय की पत्ती से फूल बहुत अच्छा आता है। वर्मी कंपोस्ट पूरे पौधे के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। और ये ये जो है ये जो है ये देखिए मेरे मुंह पे नाम नहीं आ रहा, अभी मैंने आपसे कहा था और अभी नाम नहीं आ रहा। इससे जो है ग्रीनरी आती है पौधों में और इस ग्रोथ होती है। और ये ये डीएपी से, ये इससे भी डीएपी से भी जड़ें मजबूत होती हैं, तना मजबूत होता है और अच्छे से ये काम दिखाती है, ग्रोथ में भी काम आती है। तो देखिए दोस्तों बनाना पील जो है, बनाना जो है इसका जो खाद है ये फूल अच्छे देने में कामयाब होता है। तो देखिए दोस्तों ये हम सब ये सब मिला करके और अपने ये मेरा दो दो पौधों में पड़ जाएगा इतना, दो पौधों के लिए खाद है। तो देखिए दोस्तों मैं ये सब खाद देती हूँ, अपने लिक्विड खाद देती हूँ, ये देती हूँ अपने पौधों में। और ये सब आप भी ऐसा करिए, आप भी बनाइए और पैसे बचाइए। और इसमें जो है अगर आप ये डीएपी और ये नहीं देंगे तो कोई बात नहीं, आ, आप ये घर का ही अपने, ये सब मेरे घर में मिला है और ये घर का ही आप बना लें। ये ये भी तो बीस तीस रुपए की आती है, बहुत होती है नीम की वो सरसों की खली। तो आप अपने घर में ही बनाइए और घर का ही खाद दीजिए। Thank you. Subscribe करिए, share करिए, कमेंट करिए। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करना और सब्सक्राइब करना। Thank you.